तो हेलो गाइस, फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। Redmi Note 5 Pro के लिए यार MIUI 13 का लेटेस्ट बिल्ड आ गया है, जो कि आपको दिखा देता हूँ। ग्लोबल स्टेबल रोम में कोई बीटा वर्जन नहीं, आप यहाँ पे देख पा रहे हो 13.0.9 जो कि स्टेबल रोम है। और यहाँ पे आप Android 11 के ऊपर ये रोम आपको बेस्ट मिल जाती है। सिक्योरिटी पैच आपको इसमें फरवरी का मिल जाता है और रोम की परफॉर्मेंस वगैरह काफ़ी अच्छी और ड्रैगल वी थर्टीन का कर्नल आपको इसमें देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हो इसका कंट्रोल सेंटर वगैरह आपको 12.5, 12.6 का मिलता है, जो कि MIUI 13 का फिलहाल इसमें नहीं मिलता है। और इसमें आपको जो MIUI 13 की जो APK वगैरह होती है वो भी इसमें काम नहीं कर रही है, पता नहीं Android 11 पर काम नहीं करती है। Android 12 की रोम हो उसमें जो कंट्रोल सेंटर पर इंस्टॉल नहीं होता तो उसमें वो वर्क कर जाती है, लेकिन इसमें नहीं कर रही है, MIUI 13 का है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो रोम का परफॉर्मेंस वगैरह UI काफ़ी अच्छा है। और इसमें आपको ऐप वॉलेट वगैरह का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो ऐप वॉलेट वगैरह नहीं आ रहा। बाकी आपको इसमें क्वालिटी वगैरह एकदम अच्छे से वर्क कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। वाईफाई वगैरह ब्लूटूथ एकदम अच्छे से वर्क कर रहा है। डायरेक्ट वीडियो कॉलिंग आप यहाँ से नहीं कर पाओगे। तो अब आपको चल के दिखाता हूँ इसकी गैलरी वगैरह में आपको और क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा लेता हूँ, यहाँ पे अपन सेटिंग्स के अंदर जाएंगे यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख सकते हो वर्जन वगैरह मैंने आपको दिखाई दिया है। और यहाँ पे वाईफाई ब्लूटूथ वगैरह कनेक्टिंग सब कुछ वर्किंग है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आपको लॉक स्क्रीन का ऑप्शन मिलता है, जो कि स्लीप टाइम को आप यहाँ पे नियर तक का ऑप्शन इसमें दे दिया गया है। पिछले वर्जन में ये नहीं था। Double tap to wake screen काम कर रहा है। नीचे आपको क्लॉक फॉर्मेट जो है सारे आपको इसमें जो मिल जाते हैं फोर टाइप के जो भी क्लॉक है, ठीक है। उसके बाद में चार्जिंग एनिमेशन एकदम अच्छे से वर्क किए और पॉकेट मोड सिक्योरिटी वगैरह एकदम अच्छे से वर्क कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। डिवाइस जो आपका इसमें बता दूं मैं आपको, प्राइवेसी के अंदर जैसे आप जाओगे यहाँ पे आप देख सकते हो डिवाइस आपका इसमें नॉट इनक्रिप्टेड रहने वाला है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। नीचे आपको लॉक स्क्रीन वगैरह और यहाँ पे आपको नीचे वापस इसमें पॉकेट मोड सिक्योरिटी वगैरह में आप डायरेक्ट यहाँ से जा सकते हो। उसके बाद मैं बात करता हूँ यहाँ पे नीचे आपको डिस्प्ले का ऑप्शन मिलता है, जो कि डार्क मोड लाइट मोड सब कुछ इसमें मिल जाता है और रीडिंग मोड वगैरह और रिफ्रेश रेट का ऑप्शन दिया गया है, तो लेकिन आपको यहाँ पे 90 हर्ट्ज का मिलता है और यहाँ पे आपको 120 हर्ट्ज का दिखा रखा है। तो बैंकिंग एप्लीकेशन वगैरह आप इसमें यूज कर सकते हो विदाउट रूट, कोई दिक्कत नहीं होगी। स्पीड कनेक्शन जो भी है नेट का वो कर पाओगे। बैटरी में फिलहाल इसमें आपको सब कुछ दिया गया है, ग्राफिक्स का भी इसमें ऑप्शन दे दिया गया है, जो कि आप देख सकते हो पिछले अपडेट में इन्होंने रिमूव किया था, अब वापस इन्होंने फिर इंस्टॉल कर लिया गया। इसकी आपको यूआई बताऊं साउंड एंड वाइब्रेट की, तो यूआई भी काफ़ी फास्ट है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, तो काफ़ी अच्छी है। रिंगटोन वॉल्यूम वगैरह कोई दिक्कत नहीं है। और नीचे आपको डू नॉट डिस्टर्ब मी वगैरह यहाँ पे आपको वाइब्रेट और एडिशनल सेटिंग का भी सपोर्ट है, जो कि आप जितने भी साउंड है, डिलीटिंग साउंड वगैरह, स्क्रीनशॉट साउंड वगैरह, इन सबको आप यहाँ से डिलीट को मतलब बंद कर सकते हो अगर आपको साउंड नहीं चाहिए तो। यहाँ पे आपको साउंड इफेक्ट्स का भी ऑप्शन मिलता है, जो कि आप हेडफोन वगैरह ये आप यहाँ पे सब कुछ देख सकते हो।
नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर की बात करूँ तो यहाँ पे आपको ऐप्स नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिया गया है, जो आप इसको ऑफ कर सकते हो, कौन से ऐप्स को आपकी नोटिफिकेशन चाहिए नहीं चाहिए, जो जैसे कि इस तरह से आप इसको बंद भी कर पाओगे। और यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन शेड का जो MIUI या एंड्रॉइड का चीज जो भी आपको पसंद है, सिंपल से आप इसको क्लिक कर सकते हो, एकदम अच्छे से वर्किंग, कोई नहीं। स्मार्ट होम की का भी ऑप्शन है और नीचे आपको item lock the swiping down वगैरह का आप इसको अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। नोटिफिकेशन आपको चाहिए नहीं चाहिए लॉक स्क्रीन के ऊपर। होम स्क्रीन की बात करूँ तो यहाँ पे आपको सिस्टम लॉन्चर है जो लेटेस्ट वाला देखने को नहीं मिलता है, पुराना है। और यहाँ पे आपको क्लासिक और ऐप ड्रॉअर दोनों इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे आप जाओगे सिस्टम नेविगेशन में तो बटन्स आपको मैं इसमें दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बटन्स जो कि स्टेबल रोम में मिलते हैं वो इसमें आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे आप गेस्चर्स की बात करूँ तो गेस्चर्स एकदम अच्छे से वर्किंग है। स्विच आप बटन से गेस्चर्स गेस्चर से बटन पे स्विच करोगे तो कोई दिक्कत इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पे आपको स्क्रीन लेआउट में बहुत सारी साइज मिल जाती है जो कि आप देख सकते हो काफी है, छह साइज आपको इसमें मिल जाती है। ग्लोबल आइकन एनिमेशन का सपोर्ट है। वो नीचे आप यहाँ पे जाओगे अरेंज रिसेंट आइटम जो भी है दोनों एकदम अच्छे से वर्क कर रहे हैं, कोई भी इसमें आपको दिक्कत नहीं है, एकदम अच्छे से आप इस पे मूव कर सकते हो। सो मेमोरी स्टेटस का ऑप्शन है यहाँ पे और यहाँ पे आपको ब्लर एप्स परव्यू का भी इसमें आपको ऑप्शन दिया गया है जो कि एकदम अच्छे से वर्क करता है, कोई भी इसमें आपको दिक्कत नहीं। और यहाँ पे आपको दिखा लेता हूँ वॉलपेपर आपको इसमें कौन कौन से देखने को मिल जाते हैं, जो कि MIUI 13 की रोम में तो सारे वॉलपेपर आपको इसमें MIUI 13 के और 12.5 के भी इसमें देखने को मिलते हैं। जैसे कि आप ये देख सकते हो ये जो MIUI 13 के वॉलपेपर है, नीचे आप जाओगे 12.5, 12.6 के जो भी है सब कुछ इसमें दिए गए हैं वॉलपेपर्स, फॉन्ट्स वगैरह और थीम जो आपको इसमें दो ही देखने को मिलती है, क्लासिक और लिमिटलेस। फोर टाइप की थीम इसमें आपको फिलहाल देखने को नहीं मिलेगी। और नीचे आपको यहाँ पे दिखाऊं, यहाँ पे आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी एकदम वर्क कर रहा है, फिंगरप्रिंट फेस लॉक एकदम फास्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे बैटरीज की बात करूँ, बैटरीज का यूआई भी आपको पुराना ही देखने को मिलता है, लेकिन नॉर्मल यूज में आपको एक से डेढ़ दिन चल जाएगा। हेवी यूजेस हो तो छः से सात घंटा बैटरी आपका आराम से चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप बीजीएम वगैरह पबजी वगैरह प्ले करते हो, गेम के शौकीन हो तो बाकी एक से डेढ़ दिन आराम से बैटरी चल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। अल्ट्रा बैटरी सेवर और बैटरी सेवर इसमें आपको दिया गया है, कोई दिक्कत वाली बात तो है ही नहीं है। और यहाँ से आपको एडिशनल सेटिंग की बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको रीजन्स जो है इंडिया है, उसके अलावा बहुत सारी लैंग्वेज आपको प्री इंस्टॉल इसमें दी गई है। यहाँ पे आपको एलईडी नाइट वगैरह जो भी है आपको नोटिफिकेशंस का आपको चाहिए नहीं चाहिए कर सकते हो। नीचे आपको रिस्टोर बैकअप वगैरह और full screen display factory reset का ऑप्शन भी दिया गया है। नीचे आपको यहाँ पे आप डिजिटल वेलबींग का भी ऑप्शन मिलता है जो कि आप देख सकते हो प्री इंस्टॉल मिल जाती है इसमें आपको ये क्लॉक। और यहाँ पे आपको डिवाइस को कितनी बार अनलॉक किया, नोटिफिकेशन कितनी आई है, ये सब कुछ आपको यहाँ पे नीचे दिखाएगा। इसका पूरा डाटा जो मैनेजमेंट आपका डिवाइस का रहेगा। स्पेशल फीचर्स की बात करता हूँ तो स्लाइडर बार का ऑप्शन इसमें आपको मिल जाता है जो कि लेटेस्ट वाला ही है। आप यहाँ पे देख सकते हो, इस तरह से क्लिक करोगे स्लाइडर बार यहाँ पे आपको इनेबल हो जाएगा और इसके अंदर यहाँ पे आप ऐप्स भी ऐड कर सकते हो, जो भी आपको और ऐड करने वगैरह है, जो इस तरह से ऐड भी इसमें कर सकते हो। काफ़ी अच्छा है, जैसे कि आप बाहर भी चले जाते हो इसको क्लोज करके यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको रहेगा, आप यूज़ कर सकते हो इस तरह से। तो और फ्लोटिंग विंडो भी आपको यहाँ मिलती जाती है डिस्प्ले के अंदर, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो काफ़ी अच्छा है, इस तरह से आप इसको किसी में भी यूज़ कर सकते हो। तो ये फीचर्स मुझे काफ़ी अच्छा लगा यार, काफ़ी अच्छा। ये MIUI 13 का फीचर्स है जो कि 12.5 में पहले ही इन्होंने दिया था, तो अभी धीमे धीमे सब दे रहे। यहाँ पे आप नीचे गेम्स, ऐप्स वगैरह सब कुछ ऐड कर पाओगे। तो आपको सिक्योरिटी में ये आपको स्लाइडर बार का ऑप्शन है, ये आपको इसमें मिल जाता है। और नीचे आपको इसमें क्या फीचर्स देखने को मिलता है स्पेशल फीचर्स में, तो आपको नीचे फ्रंट कैमरा का असिस्टेंट वगैरह हो गया, ये आप यहाँ पे ब्राइटनेस वगैरह मैनेज कर सकते हो। फ्लोटिंग विंडो का भी आपको यहाँ पे सब कुछ बता, लाइट मोड भी आपको इसमें देखने को मिल जाता है, जो कि आप इसमें इनेबल वगैरह कर सकते हो। नीचे आपको मी आईडी और गूगल अकाउंट्स और अकाउंट स्कैन वगैरह और सर्विस फीडबैक वगैरह, ये लोकेशन वगैरह, ये आपको इसमें ऑप्शन देखने को मिल जाता है। उसके बाद में नेक्स्ट फीचर्स आपको इसमें क्या है, कैमरे का दिखाता हूँ मैं आपको। कैमरे की क्वालिटी वगैरह कैसी है और कैमरे में आपको क्या कुछ नया देखने को मिल जाता है। तो जैसे कि आपको यहाँ पे एआई मोड मिलता है, जैसे कि मैं आपको फोटो लेके दिखाऊंगा यहाँ पे, ये आप देख सकते हो फोटो एकदम क्लिक हो रहा है, लेकिन ये डिवाइस बंद हो जा रहा, मतलब कैमरा बंद हो जा रहा, फोर्स स्टॉप हो जा रहा। तो ये वाटरमार्क का डिवाइस का जो प्रॉब्लम है Xiaomi अभी तक फिक्स नहीं कर रहा है यार, पता नहीं। इसको आपको ऑफ करना होगा यहाँ पे सेटिंग में आके। उसके बाद में आप फोटो ले लोगे तो डिवाइस का जो कैमरा है ऑफ नहीं होगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो एकदम अच्छे से वर्क कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये नॉर्मल फोटो ले रहा हूँ मैं, आपको इसकी क्वालिटी दिखाता हूँ। क्वालिटी काफ़ी अच्छी है कैमरे की, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको इसको मैं थोड़ा एआई मोड में भी एक दो शॉट लेकर दिखा देता हूँ कि स्पीड कैसी है। और यहाँ पे आप देख सकते हो एआई में आपको एचडीआर का भी सपोर्ट मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। एकदम अच्छे से फोटो आ रही है, कोई भी दिक्कत नहीं है। शटर स्पीड भी काफ़ी फास्ट है, ठीक है, मतलब कह सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो एआई में भी फोटो आ चुकी है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। और बाकी इसमें आपको पोर्ट्रेट का भी दिखा लेता हूँ, तो पोर्ट्रेट मोड भी आपको दिखाता हूँ मैं थोड़ा सा। यहाँ पे आप देख सकते हो पोर्ट्रेट मोड में ये प्रॉब्लम है, ये हर अपडेट में प्रॉब्लम दे रहा है Xiaomi। पोर्ट्रेट मोड का ये प्रॉब्लम जो ये फिक्स नहीं कर रहा। बाकी शॉर्ट वीडियो और वीडियो में आपको क्वालिटी भी दिखा लेता हूँ। यहाँ पे सेटिंग्स के ऊपर जाओगे आप, यहाँ पे नीचे जाओगे, यहाँ पे आपको फोर के थर्टी एफ का सपोर्ट देखने को मिल जाता है कैमरा में, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी यार जो ये पोर्ट्रेट कैमरे की जो प्रॉब्लम है ये मतलब Xiaomi कब फिक्स करेगा इसका कुछ पता नहीं चल रहा है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे आपको जूम इन जूम आउट वाला भी ऑप्शन दिया गया है, जो कि आप देख सकते हो एकदम अच्छे से वर्किंग, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे एल्बम के ऊपर आप जैसे यहाँ पे आओगे, नीचे आपको इसमें कौन कौन से ऑप्शन है, यहाँ पे आप देख सकते हो डायनेमिक शॉट का अलग ही है और पोर्ट्रेट मोड का भी अलग है। यहाँ पे आपको ट्रैश बिन वगैरह, कैलेंडर वगैरह, ये आपको सब कुछ इसमें दिया गया है। यहाँ पे आपको इफेक्ट्स की बात करूँ, एडिटिंग वगैरह में इफेक्ट कौन कौन से मिल जाते हैं। यहाँ पे आप जैसे क्लिक करोगे और एडिट्स के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पे इसको आप जैसे ही अलाउ करोगे और यहाँ पे आपको फिल्टर्स है जो सारे आपको दिए गए Xiaomi के मोबाइल्स में जो भी है सारे फिल्टर्स आपको मिल जाते हैं, ब्यूटी वगैरह और स्टिकर्स वगैरह का भी है इसमें। तो ये सारे फीचर्स इसमें आपको दिए गए, कोई दिक्कत नहीं। बाकी पोर्ट्रेट कैमरा की दिक्कत है, अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वो टेलीग्राम में ऑलरेडी मैंने यहाँ पे शेयर कर रखी। तो गाइज वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियो बनाता रहता हूँ। तो चलो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक जय हिंद जय भारत वंदे मातरम।